Guys, welcome back to mass Study. दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की शानदार क्लास में। And today I am gonna teach you modals. इसे कुछ लोग मॉडल बोलते हैं, कुछ लोग modals बोलते हैं। आज हम ये चार modals डिस्कस करेंगे। अगर थोड़ा टाइम बचा तो अगले चार modals भी डिस्कस करेंगे। यानी आज जो इंग्लिश के modals है उनको ऐसे पढ़ाऊंगा जैसे आपने पहले कभी नहीं पढ़ा होगा। एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा, उस ट्रिक को फॉलो करके आप सारे modals इंग्लिश में पांच मिनट के अंदर सीख सकते हैं और उनको अपनी लैंग्वेज में इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोस्तों इंग्लिश बोलने के लिए we do not use only single topic which is called tense. हम इंग्लिश बोलने के लिए सिर्फ टेंस का इस्तेमाल नहीं करते हैं, हम modals का, पैसिव वॉइस का, बी वर्ब का, कई सारे टॉपिक मिलकर एक इंग्लिश बनती है। सर टोटल कितने टॉपिक पढ़ने पड़ेंगे टू स्पीक इंग्लिश फ्लुएंटली? भाई 20 से 25 टॉपिक होते हैं। अगर आपने 20 से 25 टॉपिक्स पढ़ लिए तो इंग्लिश आपकी गुलाम हो जाएगी और आपकी इच्छा होगी कि रात को 12 बजे इंग्लिश बोलना है, you will be able to speak English at midnight. बस करना क्या है, mass Study पर 60 दिन की क्लासेस, ये हमारी 60 डेज की सीरीज है, ये 60 दिन की क्लासेस आपको रोज अटेंड करनी है। मैं लिखकर आपको दे सकता हूं कि अगर आप ये 60 डेज की क्लासेस अटेंड करते हैं आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी हो जाएगी, क्योंकि मैं सिर्फ इंग्लिश पढ़ाता नहीं हूं, मैं इंग्लिश समझाता हूं, उसकी प्रैक्टिस करवाता हूं और रोज आपको 60 क्वेश्चंस का होमवर्क देके जाता हूं। आज भी यही होने वाला है। सबसे पहले आपको बताऊंगा modals क्या होते हैं, मॉडल को याद करने की ट्रिक क्या होती है, कंसेप्ट समझाऊंगा, ये चारों modals एक एक एग्जांपल देके पढ़ाऊंगा, उसके बाद प्रैक्टिस करवाऊंगा, क्लास में लाइव टू लाइव प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि practice makes a man perfect. English can not be spoken without practice, so that is why हम प्रैक्टिस करेंगे। उसके बाद 60 क्वेश्चंस आपको दूंगा हिंदी से इंग्लिश बनाने के लिए और इंग्लिश से हिंदी बनाने के लिए, और वो प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पर। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक भी बेल आइकन जो आते हैं ना, घंटी जो बनी होती है, उसको ऑन नहीं किया है तो कर लो, ताकि आपको रोज क्लास का टाइमिंग पता चल जाए और आपको क्लासेस मिल जाए। तो चलिए सभी का स्वागत है। मुझे देखने दीजिए कितने लोग आ चुके हैं क्लास में, क्या मेरी आवाज आ रही है? Let me check guys. Good evening, सभी लोग मुझे गुड इवनिंग बोलेंगे। और अगर आप क्लास में आ गए हैं, अगर आप क्लास में आ गए हैं तो फटाफट लाइक कर दीजिए, फटाफट लाइक कर दीजिए, और लाइक करने के बाद मुझे पता चल जाएगा कि आप सभी लोग अपनी उपस्थिति यहां पर दे चुके हैं। तो मैं खुद चेक कर लेता हूं मेरी वॉइस प्रॉपरली है, है ना? ठीक है, प्रॉपर है, चलिए ठीक है, thank you, thank you guys. चलिए Okay okay, so shall we begin guys? शुरू करें आज की क्लास? तैयार है सब लोग? हाँ सर, हम लोग तैयार हैं। तो चलिए फटाफट लाइक करके मुझे बताइए, लाइक करोगे तो ही क्लास स्टार्ट होगी। फटाफट लाइक करिए and then I will start the class. Like करिए, सब्सक्राइब करिए, शुरू करते हैं, बहुत हो गया। देखिए सबसे पहली बात, बिल्कुल कभी नहीं पढ़ा होगा, इतना डीप में पढ़ाऊंगा, मजा आ जाएगा, इसकी पूरी गारंटी। ये क्या लिखा है भैया? सर ये तो आपने जो लिखा है ना सर, that is model. देखो एक होता है मॉडल, एक होता है modals. वो जो मॉडल होती है ना, जो, जो मॉडल्स होते हैं, हीरो हीरोइन, अक्षय कुमार भी पहले मॉडलिंग का काम करते थे, है ना। तो मॉडल आने खुद को दिखाना, खुद को बेचना, अलग तरीके से एक्सप्रेस होना, वो मॉडल होता है। अंग्रेजी में इसका सही उच्चारण है modals. क्या बोलोगे? बोल के देखो, इंग्लिश बोलने से आती है ना, modals. क्या बोलोगे? Modals. तो भाई अभी तक तो हम इसे गलत पढ़ते आए, मॉडल पढ़ते आए, लेकिन हमें इसे modals पढ़ना है। Modals का कोई हिंदी मीनिंग नहीं होता है, बना सकते लेकिन होता नहीं है। तो सर modals क्या होता है? इंग्लिश में modals 12 से 15 वर्ड्स का एक ऐसा कॉम्बिनेशन है जिसके थ्रू आप वो सेंटेंसेस बनाते हैं जो स्पोकन के बाकी टॉपिक से नहीं बनाए जा सकते। कहने का मतलब यह है कि जब किसी वाक्य को बनाने के लिए हमें हेल्पिंग वर्ब लगती है, लेकिन जब हमारे पास हेल्पिंग वर्ब नहीं हो तो फिर हम modals का इस्तेमाल करते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? देखिए modals एक प्रकार की ऑक्सिलियरी वर्ब होती है। क्या होती है? ऑक्सिलियरी वर्ब होती है। उधर से घासीराम बोल रहा है सर अगर ये ऑक्सिलियरी वर्ब समझ में आ जाती ना तो आपके पास इंग्लिश पढ़ते नहीं आता। अगर मुझे आप बोल रहे हैं modals ऑक्सिलरी वर्ब होती है, इतना ही समझ में आ जाता कि ऑक्सिलरी वर्ब क्या है, तो यहां बैठ के पढ़ता थोड़ी। शांति रख भाई, बता रहा हूं, जस्ट वेट गाइस वेट, सब बताऊंगा, ठीक है। तो बेटा सिंपल सी बात है घासीराम कि अगर आपको ये नहीं पता है कि ऑक्सिलरी वर्ब क्या होती है तो बेटा आपको ये तो पता होगा ना कि हेल्पिंग वर्ब क्या होती है। अरे ये तो पता होगा ना कि हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, इतना तो पता होगा घासिया। सर ये तो पता है कि हेल्पिंग वर्ब क्या होती है। सर वो जैसे is M R होती है ना, is am are was were did do does, sir ये जो होती है ना ये हेल्पिंग वर्ब्स होती है। समझ में आ गया? तो बेटा क्या होता है ना कि हेल्पिंग वर्ब्स दो प्रकार की होती है। एक तो होती है टेंसेस वाली हेल्पिंग वर्ब्स, है ना, तो एक तो होती है आपकी टेंसेस वाली हेल्पिंग वर्ब्स। तो हमने यहाँ पे दो पार्ट बना लिए। बात को समझना, भागना मत। क्लास में से भागोगे तो जिंदगी में कभी कुछ नहीं सीख पाओगे और नाम मेरा बदनाम करोगे, लोग पूछेंगे कहां से पढ़ा, आप बोल दोगे mass Study से। इसलिए mass Study कभी को भी, कभी भी किसी को अधूरा ज्ञान नहीं देता है। बेटा समझना बात को। हेल्पिंग वर्ब, घासीराम के पीछे से मैसेज आ रहा है, सर हेल्पिंग वर्ब को हिंदी में बता दो बच्चों को। भाई हेल्पिंग वर्ब का मतलब होता है सहायक क्रिया।
सहायक क्रिया, ठीक है। अब बात को समझना, हेल्पिंग वर्ब दो प्रकार की होती है। एक होती है आपकी टेंस वाली हेल्पिंग वर्ब। सर टेंस वाली हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, बता रहा हूं भाई, बता रहा हूं। जैसे आपकी जितनी भी बारह हेल्पिंग वर्ब्स होती है, इज एम आर हो गई, वॉज वर हो गई, do does हो गई, है ना, डिड हो गया, ये एटसेट्रा लगा दिया। समझ में आया? तो ये वो हेल्पिंग वर्ब्स हैं जो हम टेंसेस में इस्तेमाल करते हैं। ये हेल्पिंग वर्ब हमें टाइम बताती है। हाँ या ना बोलो, डिटेल में पढ़ाऊंगा। ऐसे मॉडल्स आपने कभी नहीं पढ़े होंगे, इसकी गारंटी। अगर अच्छा लग रहा हो तो लाइक कर दीजिए, मेहनत बहुत करता हूं आपके लिए। अब बात समझना है, हेल्पिंग वर्ब दो प्रकार की होती है। एक ऐसी हेल्पिंग वर्ब जो टाइम बताती है। क्या बताती है? हाँ या ना बोलो, टाइम बताती है। ये सारी की सारी हेल्पिंग वर्ब, सुनना ध्यान से भाई, ये सारी की सारी हेल्पिंग वर्ब क्या बताती है? टाइम बताती है। अगर आप is M R लगाओगे तो प्रेजेंट टेंस हुआ, वॉज वर लगाओगे तो पास्ट टेंस हुआ, डिड लगाओगे तो फ्यूचर टेंस हुआ, विल लगाओगे तो फ्यूचर टेंस नहीं, डिड लगाओगे तो पास्ट हुआ और विल लगाओगे तो फ्यूचर टेंस हुआ। अल्टीमेटली ये जो हेल्पिंग वर्ब्स हैं जो टेंस वाली होती है वो टाइम को रिप्रेजेंट करती है। समझ में आया कि नहीं आया? क्या करती है वो? टाइम को रिप्रेजेंट करती है। क्या करती है बेटा? ये वाली हेल्पिंग वर्ब। अब इधर देखिए दोस्त, इधर देखो, अब एक होती है आपकी ऑक्सिलियरी वर्ब। क्या होती है? ऑक्सी, अरे ऑक्सी सही लिखने दो भाई, ऑक्सिलियरी वर्ब्स। सर ये ऑक्सिलियरी वर्ब्स क्या होती है, वही तो समझा रहा हूं, शांति रखो यार। ऑक्सिलियरी वर्ब्स यानी कि इनको आप बोल सकते हैं मॉडल या मॉडल वर्ब्स। समझ में आया? सर ये कौन कौन से होती है? ये बहुत सारी होती है, कैन होती है, मे होती है, शुड होती है, एटसेट्रा। समझ में आया कंसेप्ट? कंसेप्ट आया कि नहीं आया? कंसेप्ट सिखाएंगे। अगर अच्छा लग रहा हो तो पांच लोगों को शेयर करिए फटाफट। पांच व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो की लाइव क्लास की लिंक शेयर कर दीजिए, पांच लोगों का भला हो जाएगा। ठीक है, thank you so much for liking. अभी भी कुछ लोग लाइक नहीं कर रहे हैं, सबसे विनम्र निवेदन है कि फटाफट लाइक कर दीजिए। अब वापस मुद्दे पर आते हैं कि what is modal verb. इसे मैं मॉडल भी बोलूंगा, मॉडल भी बोलूंगा। एक्चुअल में इसका प्रोनाउंसिएशन मॉडल होता है, क्योंकि हम बचपन से जिस देश में पैदा हुए हैं वहां पे जैसी भाषा बोली जाती है हमें वैसी आ जाती है। समझ में आया? तो हम मॉडल मॉडल दोनों एक्सेप्ट कर लेंगे, समझ में आ जाना चाहिए। आगे बढ़ जाते हैं। अब बात को समझना, मॉडल एक प्रकार की ऑक्सिलरी वर्ब्स है। मॉडल एक प्रकार की ऑक्सिलरी वर्ब्स है जो हेल्पिंग वर्ब के रूप में इस्तेमाल की जाती है अंग्रेजी में बोलते समय। जैसे हम टेंसेस को बोलने के लिए टेंसेस की हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल करते हैं, उसी प्रकार कुछ विशेष प्रकार के वाक्यों को बोलने के लिए हम लोग मॉडल वर्ब्स का इस्तेमाल करते हैं। और ये can, may, should, ये एक प्रकार की हेल्पिंग वर्ब है।
Can, could, may, might, need, dare, ये एक प्रकार की हेल्पिंग वर्ब, एक प्रकार की हेल्पिंग वर्ब नहीं है, एक प्रकार की हेल्पिंग वर्ब है जिन्हें अंग्रेजी में ऑक्सिलियरी वर्ब्स कहा जाता है। समझ में आया भाई? समझ में आया? मॉडल क्या होता है? इसका कोई हिंदी मीनिंग नहीं है, आप सीधा समझो कि एक प्रकार की हेल्पिंग वर्ब है। सर कैसे और समझाओ, सर और समझाओ। देख मेरे भाई, किसी भी साधारण वाक्य को बनाने के लिए, किसी भी वाक्य को बनाने के लिए हम सब्जेक्ट प्लस यहां पर इज या आर लगा देते हैं, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फोर्थ फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब इस बात को समझना, उसी प्रकार मॉडल वाला वाक्य बनाने के लिए जहां पर तुम हेल्पिंग वर्ब लगाते हो ना, वहां पर तुम्हें कोई सी भी मॉडल की वर्ब लगा देनी है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा देना है और ऑब्जेक्ट लगा देना है। कहने का मतलब यह है कि जिस प्रकार से सामान्य सेंटेंस में, ट्राई टू अंडरस्टैंड, जिस प्रकार से सामान्य सेंटेंस में बोलते समय या लिखते समय हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं, उसी प्रकार ऐसे सेंटेंसेस जो टेंसेस की हेल्पिंग वर्ब से नहीं बनते हैं उन्हें मॉडल वर्ब से बनाया जाता है। मॉडल वर्ब्स यानी कि can, could, may, might, need, dare, ये वाली। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया? फटाफट चैट में बताइए क्या ये कंसेप्ट आपको अच्छा लगा। मैं एक बार फिर, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स लेट आते हैं, मैं दो मिनट में क्विकली आपको रिवाइज करवा देता हूं। जो लेट आए हैं वो बाद में भी इस वीडियो को, है ना, क्लास पहले खत्म कर लो वरना करंट का छूट जाएगा। तो पहले खत्म करके बाद में इसको क्लास के बाद आराम से इत्मीनान से बैठ के देखना। देखो मॉडल जो होता है ना, आज का हमारा टॉपिक है modals, ठीक है। और modals बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है spoken English के लिए। इसके बिना अंग्रेजी नहीं बोल पाओगे क्योंकि हम 50% स्पीकिंग में इंग्लिश बोलते हैं। मॉडल जो होता है वो एक प्रकार की ऑक्सिलरी वर्ब्स है, यानी कि सहायक क्रिया है, यानी कि हेल्पिंग वर्ब है। इनका इस्तेमाल हम कुछ विशेष प्रकार के सेंटेंसेस बनाने के लिए करते हैं। हेल्पिंग वर्ब की बात है तो हेल्पिंग वर्ब में कंफ्यूज नहीं होना है। हेल्पिंग वर्ब को हम दो भागों में अपनी अंडरस्टैंडिंग के आधार पर डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। हमने एक होती है ये वाली हेल्पिंग वर्ब जो टेंसेस की होती है। जब हम टेंस पढ़ेंगे तो 12 हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं, प्रेजेंट की 4, पास्ट की 4, फ्यूचर की 4। ये हेल्पिंग वर्ब्स क्या बताती है? टेंस की हेल्पिंग वर्ब्स हमेशा टाइम बताती है। अगर हम is M R लगाएंगे तो प्रेजेंट टेंस होता है, वॉज वर लगाएंगे तो पास्ट टेंस होता है, विल लगाएंगे तो फ्यूचर टेंस होता है। तो समझ में आया कि टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या करती है, टाइम बताती है। पर जब कोई ऐसा वाक्य आ जाए जिसका टाइम से कोई मतलब ही नहीं हो, तो ऐसे वाक्यों को बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब तो चाहिए। तुम्हें खाना खाना चाहिए, अब इसमें कोई टाइम थोड़ी है कि प्रेजेंट है कि पास्ट है कि फ्यूचर है, हम तो खाली एक एडवाइस दे रहे हैं, तुम्हें खाना खाना चाहिए, तुम्हें इंग्लिश सीखना चाहिए, तो ये कोई टाइम तो है नहीं। तो जब ऐसे वाक्य आ जाते हैं तो ऐसे वाक्य जिनका टाइम से लेना देना नहीं होता है, ऐसे वाक्यों को ऑक्सिलरी वर्ब से बनाया जाता है, यानी कि ऑक्सिलरी वर्ब्स को ही मॉडल वर्ब्स कहा गया है।
समझ में आ गया? समझ में आया? पक्का कंफर्म हो गया। अब हम शुरू करते हैं modals. अब देखिए modals हमने उनकी डेफिनेशन समझ ली कि modals क्या होते हैं, है ना। अब इंग्लिश में modals कितने होते हैं तो ऐसा कोई फिक्स काउंटिंग नहीं है, क्योंकि सभी कोचिंग वालों ने अलग-अलग अपने अपने modals बना रखे हैं। हमें तो क्या करना है, हमें तो सिर्फ इन्हें सीखना है। We have to learn them so that we can use this in spoken English, in writing English. अब modals जो होते हैं ना, modals कोई सा भी हो उसका एक कॉमन स्ट्रक्चर है। आप कोई सा भी मॉडल बोलना सीखोगे, है ना, तो आपको क्या करना है, हमेशा सब्जेक्ट लगाना है और यहां पर जो भी हम मॉडल पढ़ेंगे या modals पढ़ेंगे उनको हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ जोड़ के सेंटेंस बना देंगे। अब मॉडल में मजा कब आता है, क्योंकि प्रत्येक मॉडल का मीनिंग सेम होता है। अब देखिए, हमने अगर ये याद कर लिया कि भाई एक सकता है, तो कौन-कौन से मॉडल ऐसे हैं जिनमें सकता है आ सकता है। तो देखिए, हम सकता है के लिए हम लोग मे भी यूज करते हैं, हम लोग Can भी यूज करते हैं, करते कि नहीं करते हैं। कुछ लोग सकता के लिए आप यहां पर माइट भी यूज कर सकते हैं। तो देखो यहां पर दिक्कत क्या है दोस्तों कि चूंकि हिंदी मीनिंग तो सेंटेंस का सेम होता है, लेकिन हम कौन सा मॉडल यूज करें, हम मे लगाएं, Can लगाएं कि माइट लगाएं, ये हम आज समझेंगे। जैसे एक वर्ड होता है चाहिए, एक वर्ड क्या होता है दोस्तों, चाहिए। अब चाहिए के लिए बेसिकली हम क्या करते हैं, बहुत सारे modals इस्तेमाल करते हैं। तो ये चाहिए लिखा, अब इसके लिए कुछ लोग Should लगाते हैं, कुछ लोग Must लगाते हैं, है ना, कुछ लोग ऑट टू लगाते हैं। क्या लगाते हैं, ऑट टू लगाते हैं। कुछ लोग भूलकर वांट भी लगा देते हैं, क्योंकि वांट का मतलब भी चाहिए होता है। कुछ लोग नीड भी लगा देते हैं, नीड का मतलब भी चाहिए होता है। तो हिंदी में तो वर्ड एक है चाहिए, लेकिन इंग्लिश में उसके लिए पांच हमारे पास वर्ड्स हैं, Should, Must, ought to और वांट और नीड। तो सर कैसे पता चलेगा कि कौन सा वर्ड इस्तेमाल करना है? तो इसके लिए हमें प्रत्येक यानी हमें एवरी मॉडल को स्टडी करना पड़ेगा सिस्टमेटिकली कि भाई इस सिचुएशन में हमें ये मॉडल लगाना है, इस सिचुएशन में हमें ये मॉडल वर्ब लगानी है। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया, thank you so much. आ गया ना? हाँ या ना बोलो फटाफट चैट में, हाँ या ना बोलो। बहुत सिस्टमेटिक पढ़ाता हूँ, जल्दीबाजी मुझे नहीं है। मैं अगर जितने मॉडल पढ़ाऊंगा उतने ही पढ़ाऊंगा, लेकिन जो भी modals आपको पढ़ाऊंगा वो समझ में आ जाना चाहिए। <clears throat> Notes बनाने की चिंता मत करना, ये पूरी पीडीएफ ना आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो तो फटाफट mass Study का टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, वहां पर इसकी पीडीएफ शेयर कर दूंगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं। और अगर अभी तक भी आपने mass Study ऐप डाउनलोड नहीं किया हो तो फटाफट mass Study ऐप डाउनलोड कर लो, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। चलिए अब देखिए, अब हम एक एक modals पढ़ना स्टार्ट करेंगे। हमारा पहला मॉडल होता है वो है Can. तो हम कंपैरेटिव पढ़ेंगे। कैसे पढ़ेंगे? कंपैरेटिव वाला मामला करेंगे। तो देखिए अब दो दो modals को साथ में पढ़ेंगे। पहला हमारा modals होता है Can और दूसरा होता है may। आज सारा कंफ्यूजन दूर कर दूंगा। आप देखो, इसका हिंदी मीनिंग का शाब्दिक अर्थ होता है सकता है, जबकि इसका भी शाब्दिक अर्थ क्या होता है? सकता है। तो सर कैसे पता चलेगा? तो चलिए एक एक को स्टडी करते हैं। दोनों का सेंटेंसेस एक जैसा दिखेगा, कंडीशन में एक जैसी दिखेगी, सिर्फ कुछ कुछ डिफरेंस होता है। देखो हम इनकी कंडीशंस को याद करेंगे। पहली कंडीशन क्या है? ये, ये बंदाना तीन कंडीशन में इस्तेमाल होता है। एक होती है आपकी एबिलिटी, दूसरी होती है आपकी पॉसिबिलिटी, और तीसरी इसका इस्तेमाल किया जाता है वो है आपका इनफॉर्मल परमिशन। इनफॉर्मल परमिशन। ये तीन पॉइंट अगर आप याद रखोगे तो आप सुखी रहोगे। उधर से घासिया का मैसेज आ रहा है, अरे सर ये एबिलिटी का मतलब क्या होता है? बेटा एबिलिटी का मतलब होता है योग्यता या क्षमता, ध्यान रखना, ठीक है। अब जब भी हम Can को पढ़ेंगे तो इसका सिंपल सा एक फॉर्मूला है कि आपको सब्जेक्ट लगाना है, फिर यहां पर Can लगाना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, then object. अब हमें ध्यान क्या रखना है, कोई भी हिंदी का सेंटेंस या किसी भी भाषा का सेंटेंस, ऐसा सेंटेंस जो आपको यह बताता है कि कोई काम या तो योग्यता से हो सकता है या संभावना है उस होने की, या फिर वो कोई इनफॉर्मल परमिशन ले रहा है, तो आपको लगाना है। अभी तक भी आपने लाइक नहीं किया है, आप सभी लोग आ गए हैं ना, अगर आए हो तो फटाफट लाइक ठोको, एक लाइक ठोकोगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा। अब देखिए एक सेंटेंस यहां पर लगाता हूं मैं एबिलिटी वाला, ऐसे वाक्य जो एबिलिटी बताते हो और जिन वाक्यों के लास्ट में सकता है आता है। मैंने कहा कि मैं 50 केजी वजन उठा सकता हूं, उठा सकता हूं। अब जैसे ही आपने देखा कि सकता हूं तो दिमाग की बत्ती जलनी चाहिए, जैसे चाचा चौधरी के दिमाग की बत्ती जलती थी वैसे ही बत्ती जलनी चाहिए कि सर ये सकता हूं आया तो दिमाग काम करने लग गया, ये सकता हूं आया तो दिमाग काम करने लग गया कि सर सकता हूं के लिए मैं दो मॉडल लगा सकता हूं, या तो मैं Can लगाऊंगा या मैं मैं लगाऊंगा। लेकिन मुझे ये चेक करना है कि क्या ये योग्यता दिखा रहा है। अगर ये योग्यता दिखा रहा है कि किसी काम करने की क्षमता दिखा रहा है तो मुझे Can लगाना है। जैसे मैं 50 किलो वजन उठा सकता हूं तो ये मेरी कैपेसिटी हो गई है, ये कैपेसिटी की बात है, क्षमता की बात है, तो यहां पर Can लगाऊंगा। तो सब्जेक्ट हमारा है मैं, इसे बोलेंगे आई, हेल्पिंग वर्ब के रूप में इस्तेमाल करेंगे Can, I can, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म उठाने को बोलते हैं लिफ्ट, लिफ्ट आने होता है उठाना, तो I can lift 50 केजी वेट भी आप लगा सकते हैं या फिर आप 50 केजी यहाँ पर लिख सकते हैं। अंडरस्टूड है कि वो किलोग्राम्स का मतलब वेट ही होता है। समझ में आया? तो Can का इस्तेमाल कब करना है? जब कुछ ऐसे सेंटेंसेस आ जाए जिनमें हम कुछ चीज पिक करने की बात करें। मैंने कहा कि मैं अंग्रेजी बोल सकता हूं, ये मेरी क्षमता है, I can speak English. मैंने कहा कि मैं तुम्हें हरा सकता हूं, I can defeat you. मैंने कहा कि मैं फुटबॉल खेल सकता हूं, I can play football. मैंने कहा कि हम मैच जीत सकते हैं, we can win the match. मैंने कहा कि मैं कंप्यूटर चला सकता हूं, I can use computer. मैंने कहा कि तुमसे ज्यादा तेज गाड़ी भगा सकता हूं, तो तुमने कहा कि मर भी तो सकते हो तेज चलाओगे तो, चलो ठीक है। तो मैंने कहा कि मैं गाड़ी तेज चला सकता हूं, I can drive fast, I can drive fast, मैं गाड़ी तेज चला सकता हूं। ऐसे सारे वो काम जो आप कर सकते हो और उसके लास्ट में सकता है आता है, वहां पर Can लगाना है। ये हो गई एबिलिटी की बात। अब ये संभावना भी बताता है। क्या बताता है? संभावना। जब किसी काम को होने की संभावना ज्यादा होगी तो वहां पर हमें Can लगाना है। यहां पर इसको इरेज कर देते हैं, ठीक है। इसकी आपको एग्जाम्पल्स बहुत सारे मैं दे दूंगा। जैसे मैंने कहा, मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि मैं, अ, वह, वह, वह यहां कभी भी आ सकता है, कभी भी आ सकता है। सेंटेंस क्या लिखा कि वह यहां कभी भी आ सकता है। अब देखो इस वाक्य को पढ़ने के बाद ऐसा नहीं लग रहा है कि एक प्रकार की पॉसिबिलिटी है और उसके आने की संभावना ज्यादा है। आपने दुकान से नाश्ता खरीद लिया, आप नाश्ता खरीद लिया, टोटल चार लोग हैं लेकिन एक व्यक्ति बाहर गया है। अरे कभी-कभी पार्टी की है ना आपने, चलो पार्टी की एग्जांपल देता हूं। तो when we have, when we enjoy party at home, कि चार दोस्त मिले, एक के दोस्त के घर पे पार्टी का इंतजाम किया, किया, पर पापा भी आ सकते हैं। तो पापा ने फोन किया कि मैं आ रहा हूं बेटा, तो आप क्या लोग, अरे जल्दी करो यार, पापा कभी भी आ सकते हैं, मतलब पापा के आने के चांसेस ज्यादा है। इस वाक्य को पढ़ने के बाद ये समझ में आ रहा है कि ये वाक्य संभावना दिखा रहा है वो भी ज्यादा। तो कैसे बोलेंगे, वह यहां कभी भी आ सकता है, तो he can come here any time. क्या बोलेंगे, he can come here any time, वह यहां कभी भी आ सकता है। समझ में आया, वह यहां आ कभी भी आ सकता है। तो this is called a pure sentence of possibility where we can use can. समझ में आया? जैसे मैंने कहा मुझे लगता है इस बार ना तुम पक्का टॉप कर सकते हो, इस बार तुम पक्का टॉप कर सकते हो, you can top the exam certainly. तो सर्टनली लगाने से संभावना ज्यादा हो गई। तो कोई भी ऐसा वाक्य जिसमें कोई काम होने की बात हो तो वहां पर आप Can लगा देंगे। तो ये था Can का एग्जाम्पल। अब मैंने एक और यहां पे सेंटेंस लिखा है, Which is called informal permission. ये क्या होती है? इसे हिंदी में कहा जाता है अनौपचारिक। हिंदी में क्या बोलेंगे? अनौपचारिक परमिशन। अनौपचारिक मतलब जब किसी ऐसे व्यक्ति से आप परमिशन लेते हो जो आपसे ज्यादा बड़ा नहीं है पद में और नहीं रिस्पेक्टेड है। जैसे मैंने कहा मैं अपने दोस्त के घर जाता हूं, so when I go at my friend's room, तो वहां मैं जाऊंगा तो उसके मैंने पूछा आंटी राहुल कहाँ है, तो आंटी ने कहा कि बेटा ऊपर ही चले जाओ उसके रूम में। अब ये मेरा कर्तव्य बनता है कि रूम भले राहुल मेरा कितना भी फ्रेंड हो, लेकिन एक मैनर होता है ना, तो मैं दरवाज़ा नॉक करके जाऊंगा। तो दरवाज़ा जब मैं नॉक करूंगा तो मैं क्या बोलूंगा, Rahul can I come in. मैं ऐसा क्यों पूछ रहा हूं can I come in, क्योंकि राहुल मेरा दोस्त है। अगर मुझसे कोई बड़ा व्यक्ति होता तो मैं क्या बोलता, may I come in. May I come in कब बोलते हैं? जब कोई फॉर्मल परमिशन लेनी हो, सर से, है ना, टीचर से लेनी हो, बैंक मैनेजर से लेनी हो, कलेक्टर से लेनी हो। लेकिन जब मैं अपने दोस्तों से, अपने परिवार के लोगों से परमिशन लूंगा तो मैं वहां पर कैन लगाऊंगा। तो यहां पर मैं क्या बोलूंगा कि क्या मैं अंदर आ सकता हूं, क्या मैं अंदर आ सकता हूं। सेंटेंस क्या बनेगा? तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाना है, can I, can I come in, इस तरीके से। आपको सर राहुल कोई नाम लिखने की जरूरत नहीं है, can I come in. उसी प्रकार आप जैसे पानी की बोतल मांगते हो अपने दोस्त से, तो क्या बोलोगे, can I take your water bottle. भाई दोस्त है तो क्या सीधे उठा के खा जाओगे, पी जाओगे? इज्जत तो है ना उसकी भी, दोस्त की भी इज्जत होती है। हर व्यक्ति की कंडीशन तुम्हारे जैसी नहीं होती है, मजाक कर रहा हूं। तो जैसे आप अपने दोस्ती यारी में अपने पापा का मोबाइल आपको यूज करना है, है ना, तो वहां पर आपको मे लगाना पड़ेगा, पापा बड़े हैं ना, पर आप अपने बहन से बात करोगे, क्यों Radhika, can I use your mobile, can I use your book, can I use your pen, can I take your two minutes, क्या मैं आपके दो मिनट ले सकता हूं, क्या मैं यहां खड़ा रह सकता हूं, can I stand here for two minutes. आप अधिकार की बात करें तो भी कैन लगाइए। हर एक वो परमिशन जहां पर इज्जत की जरूरत नहीं है, सम्मान की जरूरत नहीं है, वहां पर कैन लगाना है। तो ये बेसिकली तीन इस्तेमाल होते हैं कैन के, योग्यता के लिए, संभावना के लिए और अनौपचारिक परमिशन के लिए, which means ability के लिए, पॉसिबिलिटी के लिए, इनफॉर्मल परमिशंस के लिए, इनके लिए हम इस्तेमाल करते हैं कैन का। समझ में आया? पक्का हो गया, कर लोगे। अब मे में आ जाओ। देखो इसका इस्तेमाल दो कंडीशंस में हम लोग करते हैं। पहला इसका कंडीशन है पॉसिबिलिटी, ठीक है, क्या है भैया? पॉसिबिलिटी। दूसरा इसका इस्तेमाल करते हैं पोलाइट परमिशन या फॉर्मल परमिशन के लिए।
फॉर्मल परमिशन के लिए। सर और कोई भी इसका इस्तेमाल होता है? हाँ, जब आप किसी को दुआएं देते हैं ना, मतलब किसी को कोई चीज विश करते हैं, उस विश के लिए भी, ब्लेसिंग्स के लिए भी आप क्या करते हैं, मे का इस्तेमाल करते हैं। एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले एग्जाम्पल देखिए, इसका स्ट्रक्चर भी सेम आएगा, है ना, सेम टू सेम। आप जहां पर कैन लगा रहे थे वहां पर आप मे लगा दीजिए, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, देन आपको लगा देना है ऑब्जेक्ट। अब आपको करना क्या है, एक एग्जाम्पल लेना है। संभावना, जब किसी काम को होने की संभावना कम होती है वहां पर आप मे लगाएंगे। जैसे मैंने कहा कि शायद राहुल आज कॉलेज आ सकता है या राहुल आज स्कूल आ सकता है, स्कूल आ सकता है, शायद राहुल आज स्कूल आ सकता है। ये शायद लगने से ही ये सेंटेंस पूरा का पूरा क्या बन गया, पॉसिबिलिटी वाला बन गया। शायद राहुल आज स्कूल आ सकता है, तो ये है पॉसिबिलिटी। आप क्या करेंगे, यहां पर आप शायद के लिए परहैप्स मत लगाइए, सीधा मे लगा दीजिए कि ये सब्जेक्ट हमारा है राहुल, और ये शायद के लिए और सकता है के लिए हमने लगाया यहां पर मे। तो Rahul may come to school, और आज के लिए हम लगा देंगे टुडे। तो सेंटेंस क्या बन गया, Rahul may come to school today. अब ऐसी बहुत सारी परमिशंस होती है जो हम डे बाय डे लेते हैं, बहुत सारी संभावनाएं, सॉरी बहुत सारी पॉसिबिलिटीज होती है। जैसे मैंने कहा हाँ यार शायद ना मैं मामा घर जा सकता हूँ, I may go at my maternal uncle's house next week. अगले हफ्ते मैं अमेरिका जा सकता हूँ, I may go to America next week. हो सकता है मैं तुम्हारी कॉपी मांग लूं, I may take your copy. ठीक है, तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं जहां पर आप, हो सकता है आज, अ, बारिश वारिश हो तो it may rain today, क्या बोलेंगे, it may rain today, हो सकता है बारिश हो। इस तरीके से आप यहां पर मे के साथ मे बी भी लगा सकते हो, मे बी। जैसे अगर आपको इसको बी वर्ब में इस्तेमाल करना हो तो आप बी लगा दो। वह चोर हो सकता है तो ही may be a thief, है ना। जैसे आपको चाहते हो कि आप ना इसे बी वर्ब में बनाओ, तो जैसे आपने कहा कि वह चोर हो सकता है लेकिन आप कंफर्म नहीं है, वह चोर हो सकता है, तो ये एक मे वाला ही सेंटेंस है जहां पर आप किसी पे शक कर रहे हो तो आप यहां पर मे बी का इस्तेमाल करोगे, वह, और यहां पर मे के साथ आप बी लगा दो, बी का मतलब होता है होना, तो ही मे बी अ थीफ, इस तरीके से। हो सकता है तुम विजेता हो तो आप बोलोगे you may be, you may be हाँ, you may be a thief. कुछ लोग पता नहीं क्या क्या कमेंट्स कर रहे हैं, that's why I am reading, ठीक है। Thank you everybody, thank you so much. देखिए, वह चोर हो सकता है, ही may be a thief, इस तरीके से। तो दो तरीके से बना सकते हैं। तो आप बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप बना लेना। वो क्रिकेटर हो सकता है, ही may be a cricketer, वह डायरेक्टर हो सकता है, ही may be a director. आप दूसरा पॉइंट देखिए, फॉर्मल परमिशन। फॉर्मल परमिशन क्या होती है दोस्तों? बचपन से ना, जिस दिन से हम पैदा हुए हैं ना, उसके कुछ समय बाद से ही हमने english modals को पढ़ लिया था। जब भी आप, आपने नर्सरी में एडमिशन लिया होगा ना, तो आप टीचर को क्या बोलते हैं? May I go to washroom teacher. तो भैया आप हो ढाई से तीन साल के और आप मे का इस्तेमाल कर रहे हो। आपको पता भी है कि आपने जाने अनजाने में एक मॉडल का इस्तेमाल सीख लिया। May I go to toilet madam, may I, may I come in sir, may I come in ma'am, ये सब क्या है? अरे भैया मैं एक मॉडल के रूप में इस्तेमाल कर रहे हो, वो भी फॉर्मल परमिशन के लिए, तो ये तो हमें पहले ही पता होना चाहिए। तो देखिए, क्या जब आप अपने से किसी बड़े व्यक्ति से बात करते हैं तो वहां पर आपको औपचारिक परमिशन चाहिए होती है, तो वहां पर के के बजाय आपको मे लगाना होता है। जैसे आप बोलते हैं, क्या मैं अंदर आ सकता हूं, क्या मैं अंदर आ सकता हूं मैम, यहां पर पोस्ट भी लिखी रहेगी, ऐसी पोस्ट लिखी रहेगी कि क्या मैं अंदर आ सकता हूं मैम। तो कैसे बोलोगे जरा इंग्लिश में बताओ, कैसे बोलोगे इंग्लिश में? अभी भी कुछ लोगों ने लाइक नहीं किया है, लाइक करके अपनी प्रेजेंस बताइए बेटा। आप आए हो ना क्लास में तो लाइक करो, और जो लोग नए हैं उनको बता दूं कि सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और एक और बता दूं कि 9 बजे हमने एक, अ, हमने 7 से 9 सितंबर के बीच में एक टेस्ट ऑर्गेनाइज किया था, एक टेस्ट ऑर्गेनाइज किया था। उस टेस्ट का रिजल्ट, उस टेस्ट का रिजल्ट मास इंग्लिश ग्रामर पर आज रात को 9 बजे एक वीडियो आएगा, उसमें हमने पब्लिश कर दिया है। तो उसमें मैं 25,000 की किताबें मुफ्त में बांट रहा हूँ, 25,000 की बुक्स जो है mass Study की मुफ्त में बांट रहा हूँ, फ्री में दे रहा हूँ। तो अगर आपने टेस्ट दिया था या नहीं भी दिया हो तो जाके उस वीडियो को ज़रूर देखना, वो वीडियो 9 बजे शाम को पब्लिश हो जाएगा। इस चैनल पे नहीं होगा, मास इंग्लिश ग्रामर के चैनल पर होगा वो वीडियो पब्लिश। तो अगर आपने अभी तक हमारे मास इंग्लिश ग्रामर के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपको बता देता हूं कि यूट्यूब पर जाना और यहाँ पे सर्च करना मास इंग्लिश ग्रामर। क्या सर्च करना? मास इंग्लिश ग्रामर। कहाँ गया भाई मास इंग्लिश आप भी कर लो मेरे साथ सर्च और सब्सक्राइब कर दो। ये रहा, आ गया है। तो इसको आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ये वाले हमारे चैनल को, मास इंग्लिश ग्रामर को, क्योंकि इस पे हम रिजल्ट अपलोड करेंगे टेस्ट का। और जिन बच्चों ने 50 बुक्स, जिनमें टॉप 50 रैंक आई है, वो ज़रूर। और एक टेस्ट मैं ऑर्गेनाइज करने वाला हूँ इस संडे को, तो ये टेस्ट खत्म होगा और सैटरडे संडे और टेस्ट होने वाला है, तो आप ऐसे टेस्ट ज़रूर दें। अगर आप उसमें टॉप करते हैं तो आपका नाम होता है और आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, कैसे बनाएंगे, फॉर्मल परमिशन है तो आपको लगाना है मे। तो may I come in ma'am, may I come in, may I come in ma'am, इस तरीके से आप परमिशन लेंगे। अब ऐसी कौन-कौन सी फॉर्मल परमिशन है जो आप लेते हैं, तो जैसे आप बोलते हैं कि क्या मैं आ, सर आ, क्या मैं आपकी पेन ले सकता हूं, तो सर अगर आप पोस्ट का नाम लोगे तो मे लगाना है, may I take your pen. अगर आप बोलोगे सिर्फ कि पेन दे दे तो can I take your pen, ऐसे बोलोगे। तो अगर इज्जत देना हो तो मे लगाना, बेइज्जत करना हो तो कैन लगा देना। आ, क्या मैं आपकी बोतल से पानी पी सकता हूं please, may I take a sip of water from your bottle. क्या मैं पढ़ सकता हूं ma'am, may I read ma'am. क्या मैं बाहर जा सकता हूं ma'am, may I go to outside ma'am. अगर आप अपने पापा से भी बात करेंगे तो इज्जत से बात करिए, वरना पापा लोगों का दिमाग खराब रहता है, कभी-कभी ठोक भी देते हैं, ठीक है। वो ऑफिस से आए, पापा ऑफिस से आए और तुमने पापा का मोबाइल उठा लिया। आजकल के बच्चे ऐसे ही करते हैं कि ऑफिस से आए और बच्चा क्या करता है, बस वेट करता है कि पापा आएंगे मोबाइल उठा लूंगा। आप पापा का दिमाग खराब था, पापा आए और वो कपड़े निकाल रहे हैं फ्रेश होने के लिए और तुमने मोबाइल उठा लिया। अब पापा का दिमाग खराब हुआ क्योंकि आपने परमिशन नहीं ली, तो पापा आपको ठोक देंगे, ठीक है। ठोक देंगे मतलब गोली नहीं मारेंगे, दो चार ठोक ठाक के उनको खाना अच्छा लगेगा फिर। तो परमिशन लीजिए, पापा may I take your mobile, पापा may I use your mobile, mamma may I use your mobile, इस तरीके से परमिशन लेके काम करना है। कर लोगे? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला होता है विश के लिए। तो विश के लिए भी हम लोग क्या है, इसका इस्तेमाल करते हैं, किसका, कैन का इस्तेमाल करते हैं। तो देखो जब भी हम किसी को विश देते हैं ना, बर्थडे विशेस, तो सिर्फ उसको केवल इतना नहीं बोलना कि हैप्पी बर्थडे टू यू, इतना बोलना अच्छा नहीं लगता है बेटा। आप उसको ना पूरा विश करो। कैसे विश करोगे कि happy birthday to you, may God bless you. तो आपने क्या बोला यहां पर, मे गॉड ब्लेस यू, और इसको यहां पर एक्सक्लेमेशन मार्क लगाना। तो इसका मतलब होता है भगवान तुम्हारा भला करे, है ना। रुद्र साहू, थैंक यू रुद्र, आपने हमारी मेंबरशिप ले ली है। आप चाहे तो यूट्यूब पर हमारी मेंबरशिप ले सकते हैं। मेंबरशिप का चार्ज है एक महीने का मात्र 89 रुपीस, लेकिन इससे फ़र्क क्या होगा कि आपकी कमेंट ना हाईलाइट होगी। देखो रुद्र की कमेंट हाईलाइट हो रही, तो यूट्यूब पर 89 रुपीस पे करते हैं तो आपकी कमेंट्स ऊपर आ जाती है। चलिए, तो मे गॉड ब्लेस यू. आप ऐसी कौन कौन सी ब्लेसिंग्स आप हैप्पी बर्थडे बोलते समय दे सकते हैं? जैसे आपने कहा कि आ, आ, तुम्हारी विजय हो तो may you win, may you win. आपने कहा कि आप हेल्दी रहें तो may God make you healthy, भगवान आपको हेल्दी रखे, may God keep you healthy, ऐसे may God keep you healthy. समझ में आया? May God keep you healthy. तो इस तरीके से आप हजारों दुआएँ दे सकते हैं। सो नेक्स्ट टाइम जब भी आप किसी को विश करते हैं ना, तो don't use only मे, ये भाई हैप्पी बर्थडे बोल दिया, आप उसे आशीर्वाद भी दें, दुआएँ दें, मे गॉड ब्लेस you, भगवान तुम्हारा भला करे, may you pass the exam. जैसे मैं आपको दुआ दे रहा हूं दिल से कि may you learn, may God make you learn English, कि भगवान आपको इंग्लिश सिखा दे। ठीक है, अगर दुआ दी है तो लाइक तो बनता है, तो इन रिटर्न एक लाइक कर दीजिए। अभी हमारा 1000 का टारगेट बाकी है। चलिए, तो ये मैंने आपको दो मॉडल्स कंप्लीट करवा दिए। अब बेटा इसका नेगेटिव इंट्रोगेटिव के लिए पीपीटी है, ये पीपीटी मैं डाल दूंगा, ये सारी की सारी पीपीटी मैं डाल दूंगा कहां पर, mass Study ऐप पर भी डाल दूंगा, और ये पीपीटी मैं डाल दूंगा कहां पर, टेलीग्राम चैनल पर। तो अभी भी अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो तो टेलीग्राम जाओ, डाउनलोड करना और वहां पर mass Study को ज्वाइन कर लेना। ये क्वेश्चंस आप खुद करके देखना, मैं आज कोई क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूं प्रैक्टिस के, क्योंकि मुझे और भी पढ़ाना है। अब हम अगले दो मॉडल लेंगे, Should और Must लेंगे। तो दो मॉडल कंप्लीट हो गए हैं, प्रैक्टिस बाद में करेंगे। पहले हम यहां पर दो मॉडल और पढ़ लेते हैं। ठीक है, तैयार हैं? अब देखिए, एक होता है आपका Should और एक होता है आपका Must. ठीक है, इन दोनों का ही जो मीनिंग होता है which is चाहिए। दोनों के ही हिंदी अर्थ को देखें तो दोनों के हिंदी के लास्ट में क्या आ रहा है, चाहिए आ रहा है, लेकिन दोनों के ही यूज जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। आप हर चाहिए देखकर आप Should या Must नहीं लगा सकते। First of all you need to understand the sentence कि यहां पर कितनी कंडीशंस लागू हो रही हैं, तो मैं Should लगाऊं कि Must लगाऊं। तो देखिए पहली कंडीशन क्या है, पहली कंडीशन, पहले Should की बात करते हैं। तो Should की पहली कंडीशन है कि जहां पर भी अगर आपकी ड्यूटी की बात हो या फिर किसी को एडवाइस देने की बात हो, उन दोनों सिचुएशन में आपको लगाना पड़ेगा, Should लगाना पड़ेगा। ठीक है, तो जैसे इसका फॉर्मूला देखें तो सभी modals का फॉर्मूला तो एक ही होता है। सब्जेक्ट के बाद यहां पर आप लगा देना Should, और Should के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और आ जाएगा आपका ऑब्जेक्ट। एक एग्जाम्पल करके देखते हैं। पहले हम देखते हैं ड्यूटी। तो जब हम सामान्य कर्तव्यों की बात करते हैं, ऐसे कर्तव्य जो हमारे कॉमनली हमारे कर्तव्य होते हैं। अरे दिन में हम बोलते हैं ना कि पता है यार ना, हमें ना माता पिता का सम्मान करना चाहिए, तो ये कर्तव्य हमारे खुद के कर्तव्य हैं, तो हमें माता पिता का सम्मान करना चाहिए। कैसे बोलेंगे? तो हम यहां पर बोलेंगे हमें माता पिता यानी कि पेरेंट्स, माता पिता का सम्मान करना चाहिए। अब यहां पर जैसे ही आपने देखा कि सेंटेंस के लास्ट में चाहिए आया तो दिमाग की बत्ती आपकी जली, दिमाग की बत्ती जल गई। अब इसको जलाइए तो सेंटेंस बनाइए, तो कैसे बनाएंगे आप लोग चैट में बनाइए। सब्जेक्ट हमारा वी है, हमें, हमारी जो हेल्पिंग वर्ब है वो Should है, we Should, और सम्मान करने को बोलते हैं रिस्पेक्ट, और किसको रिस्पेक्ट करना है, we Should respect हमारे पेरेंट्स को, तो our parents हो जाएगा इस तरीके से। अब ऐसे कौन-कौन से हमारे कर्तव्य हैं, जैसे मैंने कहा कि हमें रोज स्कूल जाना चाहिए तो we Should go to school daily. मैंने कहा कि हमें ज़्यादा पानी पीना चाहिए तो we Should drink water. मैंने कहा कि हमें, हमें तो अंग्रेजी सीखनी चाहिए, we Should learn English. चलिए, अगर आप में से कुछ बच्चे ऐसे हों जिनको पुरानी क्लासेस जिनकी छूट गई हो, तो वो बच्चे mass Study ऐप पर जाना और 60 डेज वाला जो एक कोर्स मैंने क्रिएट कर दिया है, तो ये जो सारी क्लासेस जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना, वो आपको उस कोर्स में मिल जाएगी। तो सिस्टमेटिक क्लासेस हैं, सिस्टमेटिक वहाँ पर नोट्स हैं और सिस्टमेटिक प्रैक्टिस शीट है और प्रैक्टिस शीट के आंसर्स भी मिल जाएंगे। तो मात्र दो सौ रुपये का ये कोर्स वहाँ पर ऐप पर मिल रहा है 60 डेज वाला, आप ज्वाइन कर लीजिए, पर मिलेगा वहाँ पर भी आपको यहीं। तो कुछ बच्चे रहते हैं ना जो लाइव क्लास अटेंड नहीं कर पाते हैं, छूट जाती है, बाद में फिर मिलती नहीं ढूंढने पर, तो दो सौ रुपये खर्च करके 60 डेज वाला कोर्स ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। ठीक है सर, बता दो ना कहाँ पर मिल जाएगा एक बार, मैं बता देता हूँ आपको ताकि आपको तकलीफ ना हो। अगर आपकी क्लासेस, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर हमारी क्लासेस ना छूट गई है, तो अगर आपकी क्लासेस छूट गई है तो मैं आपको बता देता हूं कि आपको ये 60 डेज वाला सारा का सारा कोर्स कहां पर मिलेगा। अगर ये जल्दी खुल जाएगा तो मैं आपको बता दूंगा। खुल गया, कम ऑन, आप देख लो, थोड़ा एक मिनट लगेगा, ताकि आ, आप ऐप, आप ऐप खोलोगे ना तो आपके पास ऐप में ऐसा कुछ नहीं आएगा जो मेरे पास आ रहा है, आपके ऐसा नहीं आएगा। आप ये सारे कोर्सेज आपको दिखाई देंगे स्टोर पर, ऐप में जाना स्टोर पर, तो स्टोर पर कोर्सेज दिखाई देंगे। वहां पर ये देखो, ये वाला कोर्स है, ये है 60 days basic to advance course. इस कोर्स को क्लिक करना और यहाँ पर कंटेंट आएगा, उस कंटेंट में देखना तो आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगी। देखो लाइव रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस, ये रिकॉर्डेड है जो मैं रोज पढ़ाता हूँ। इसके अलावा आपको एक फोल्डर मिलेगा प्रैक्टिस शीट्स का, प्रैक्टिस शीट सारी डली हुई है। इसमें मजे की बात यह कि इसमें आपको प्रैक्टिस शीट के आंसर्स भी मिल जाएंगे। जैसे जो मैंने पढ़ाया उसके साठ क्वेश्चंस ये रहे और इन साठ क्वेश्चंस के इंग्लिश के आंसर्स भी ये रहे, तो ये दोनों आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये पढ़ने के बाद आपको जो मैं पढ़ाता हूँ ना, ये जो पीडीएफ नोट्स जो मैं पढ़ाता हूँ, ये नोट्स भी यहाँ पर मिल जाएंगे सारे डे वाइज जो इतने मैंने पढ़ाए हैं। जैसे 11 क्लासेस हो गई है कल तक, तो 11 क्लासेस के यहाँ पे नोट्स मिल जाएंगे। तो आपको एक ही जगह पर नोट्स मिल जाएंगे, टेस्ट मिल जाएंगे और वीडियो क्लासेस मिल जाएंगे, है ना। जो यूट्यूब पे नहीं देख पाते, जिनको फ्री में पढ़ना हो तो यूट्यूब पे है ही सारी चीज़ें, और टेलीग्राम पर आपको नोट्स डाल देता हूँ तो वहाँ भी मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपको प्रैक्टिस करना हो तो फिर आपको हमारी लाइव क्लासेस ज्वाइन करनी पड़ेगी। यहाँ पर सिर्फ आपको वन वे कम्युनिकेशन मिलेगा। आप चाहते हैं कि आपको प्रैक्टिस भी करना हो तो आप वहां पर जा सकते हैं। तो Should आने होता है चाहिए, और ये हमारा Should का इस्तेमाल हमने देखा। अब हम अगला इस्तेमाल देखते हैं कि Should का किस तरीके से एडवाइस के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो जब भी हम किसी को एडवाइस देते हैं तो हम Should लगाते हैं। जैसे मैंने कहा, मैंने कहा कि तुम्हें इंग्लिश सीखनी चाहिए, तुम्हें अंग्रेजी सीखनी चाहिए, अंग्रेजी सीखनी चाहिए। तो कैसे बोलेंगे? तुम्हें अंग्रेजी सीखनी चाहिए। तो यहां पर हम एक प्रकार की एडवाइस दे रहे हैं, तो एडवाइस के लिए हम Should लगा देंगे। You should learn English. क्या बोलेंगे? You should learn English, तुम्हें अंग्रेजी सीखनी चाहिए। अब ऐसे कौन-कौन से ऐसे एडवाइसेस होते हैं जो हम देते हैं? तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए, पेरेंट्स आपको ज्ञान देते हैं ना कि तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए, तो कैसे बोलोगे? तो तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए, you should study, है ना। हम कभी-कभी दूसरों को भी ज्ञान बांटते हैं, अरे उसे, उसे तो पता है कार खरीद लेनी चाहिए, तो आप क्या बोलोगे? He should purchase car, he should purchase car, इस तरीके से। तो जब भी किसी को सलाह देते हो, एडवाइस देते हो, वहां पर आप Should लगाएंगे। कंडीशन ये है कि वाक्य के लास्ट में चाहिए आना चाहिए, ठीक है। अब तो ये दो कारणों के लिए मेनली हम Should का इस्तेमाल करते हैं। अब Must का इस्तेमाल किसके लिए करते हैं? तो यहां पर एक तो होता है strong obligation, strong obligation. Sir ये क्या होता है? ये सलाह ही बोलते हैं, इसको भी सलाह बोलते हैं, लेकिन सलाह कैसी देंगे आप? ये नहीं, इसको कर्तव्य बोलते हैं, सलाह नहीं बोलते हैं, कर्तव्य। और एक इसका इस्तेमाल करते हैं हम बेसिकली, इसका इस्तेमाल एक कारण के लिए और करते हैं, वो है आपकी, आ, एडवाइस। तो एडवाइस क्या होती है? यानी सलाह होती है। सी मतलब ये नाउन है, तो ये काम करने के लिए ये एडवाइस पॉजिटिव भी हो सकती है और ये एडवाइस नेगेटिव भी हो सकती है, ठीक है। तो दोनों को समझते हैं। पहले हम ऑब्लिगेशन की बात करते हैं। कुछ ऐसे हमारे कर्तव्य होते हैं जो हमें करने ही चाहिए, है ना, ऐसे कर्तव्य जो हमें करने ही चाहिए। जैसे एग्जाम टाइम पर हमें पढ़ाई करनी ही चाहिए, जैसे परीक्षा के समय, परीक्षा के समय हमें पढ़ाई करनी ही चाहिए, परीक्षा के समय हमें पढ़ाई करनी ही चाहिए। तो कैसे बनाओगे दोस्त? परीक्षा के समय हमें पढ़ाई करनी ही चाहिए, ठीक है। तो बहुत आसान है। तो यहाँ पर देखो ये ही चाहिए, तो ये एक प्रेशर आ रहा है। तो Must क्या करता है, Must वाले सेंटेंसेस में एक प्रकार का प्रेशर फील होता है। तो हम बोलेंगे वी Must Study, हमें पढ़ना ही चाहिए। कब पढ़ना चाहिए? तो परीक्षा के समय, तो during the exam, during the exam. समझ में आया? देखो यहाँ हम Should भी लगा सकते हैं, नहीं लगा सकते। Should में हम क्या करते हैं, सामान्य बात करते हैं कि हमें ऐसा करना चाहिए। Must में हम वो काम करेंगे ही, इसका वादा करते हैं या ऐसा करना ही चाहिए, इमरजेंसी है तब जाके हम क्या लगाते हैं, Must लगाते हैं। तो ऐसे बहुत सारे, अरे यार ना मुझे तो बहुत प्यास लगी, मुझे पानी पीना ही चाहिए। तो इसमें कारण दिया होता है, I am so thirsty, I must take water. समझ में आया? भिखारी बहुत भूखा है, तुम्हें उसे खाना खिलाना ही चाहिए। तो the beggar is very hungry, you must feed him. तो उसी प्रकार एडवाइस की बात करें तो ऐसी एडवाइस जो हमें देनी ही चाहिए किसी को, या किसी को कोई काम करना ही चाहिए, है ना। और किसी को कोई काम मना करने के लिए भी हम जो है वो Must का इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम क्या बोलते हैं कि तुम्हें गाली नहीं देनी चाहिए। अभी नेगेटिव सेंटेंस है, तुम्हें गाली नहीं देनी चाहिए। तो यहाँ पर आप किसी से निवेदन तो कर नहीं रहे हो कि सामान्य इसको सलाह दोगे कि यार तुमको गाली नहीं देनी चाहिए। उसको ऐसा बोलो कि गाली देना आज मत, नहीं तो हाथ पैर तोड़ दूँगा। तो आप क्या करोगे, आप Must का इस्तेमाल करोगे। क्या बोलोगे? Must, कि तुम्हें यानी यू, यहाँ पर लगाएँगे Must, you must not abuse. तो अगर आपने Must का इस्तेमाल कर लिया, मतलब आप उसको एक प्रकार की वार्निंग दे रहे हो कि अब गाली दी तो कार्यक्रम लंबा हो जाएगा। जैसे मान लो कि आपकी तबीयत बहुत खराब है, तो आपको कोई एडवाइस देगा, अरे यार तुझे तो बहुत फीवर है यार, तुझे तो बहुत फीवर है, तुझे तो डॉक्टर के पास जाना ही चाहिए। तो कैसे बोलोगे? You have fever, you must visit doctor. तो जब कारण दिया हो ना तो आपको Must लगाना है। आप बोलते हो यहाँ, यहाँ तुम्हें नहीं थूकना चाहिए, तो क्या बोलोगे? You must not spit here. थूकने को क्या बोलते हैं? स्पीट बोलते हैं। तो कैसे बोलोगे? You must not spit here, तुम्हें यार नहीं थूकना चाहिए। तो हम लोग ये बताना चाह रहे हैं कि Should और Must में क्या डिफरेंस है। फटाफट लाइक कर दीजिए, अभी बहुत सारे बच्चों ने लाइक नहीं किया।
लाइक करो भाई, मैं वेट कर रहा हूं यार, अभी तो बहुत सारे कम बच्चों ने लाइक किया है। <clears throat> ठीक है, जैसे कई बार क्या होता है कि हम मोबाइल चलाने की बारी आती है। अब देखो Should और आपको Must में डिफरेंस समझाता हूं। मोबाइल चलाते हैं तो पहले मम्मी बोलती है कि बेटा मोबाइल को रख दो, अब तुम्हें मोबाइल रख देना चाहिए। तो मम्मी क्या बोलेगी, you should keep your mobile aside और पढ़ाई कर ले। ठीक है, आपने ध्यान नहीं दिया क्योंकि मम्मी ने सामान्य सलाह दी आपको। फिर मम्मी ने एक बार और बोला कि बेटा you should keep away your mobile, आपको आपका मोबाइल साइड से रख देना चाहिए। फिर भी आपने नहीं सुना, ठीक है, तो फिर मम्मी ने एक झाड़ू लाई, एक डंडा लाई और पहले अच्छे से डंडा दिया पीठ पर। फिर बोला मम्मी ने कि you must listen to me, तुम्हें मुझे जरूर सुनना चाहिए। समझ में आया कि नहीं आया? तुम्हें मुझे जरूर सुनना चाहिए, क्योंकि पहले सुनाई नहीं दे रहा था, लठ पड़ी तो सुनाई देने लगा। तो Must वो सिचुएशन है जहां पर कोई काम होना ही चाहिए। इसका नेगेटिव बनाना हो तो बस आप क्या करेंगे, स्ट्रक्चर में नॉट लगा देंगे। तो अगर इसका स्ट्रक्चर लिखना हो तो बहुत आसान है। देखो यहां पर सब्जेक्ट लगा देना, यहां पर Must, वर्ब की first form and then object. तो ये मैंने आपको आपके चार इंग्लिश के modals करवा दिए हैं। समझ में आए कि नहीं आए? ईमानदारी से बताओ, क्लियर हो गए? पहले मैंने आपको, जो लोग लेट आए उनको बता दूं कि मैंने पहले ना, इसके पहले मैंने इनको सबको पढ़ाया था May और माइट, ये Can और May पढ़ाया था मैंने, पूरा डिटेल में समझाया था। अगर छूट गया हो तो इसका वीडियो को फिर से एक बार देख सकते हैं। और फिर मैंने इसके बाद अभी आपको बताया, बताया क्या बताया, Should और Must बताया। अब हम क्या करेंगे, सभी की एक ओवरऑल प्रैक्टिस करेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि आपने जो सीखा वो आपको आया कि नहीं आया। एक अच्छा टीचर वो होता है जो बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ उनको प्रैक्टिस करवा के ये भी पता करे कि बच्चों को समझ में आया कि नहीं आया। वरना एक प्रकार से मैं ज्ञान देता चला जाऊं और आप हाँ में हाँ बोलते चले जाओ और लास्ट में जब रियल में प्रैक्टिस करने की बारी आए तो आपको कुछ समझ में नहीं आए। So I don't do this. मैंने आपको पढ़ा दिया है, अब बारी आती है प्रैक्टिस करने की। तो चलिए पहले प्रैक्टिस करते हैं। तो देखिए यहाँ से प्रैक्टिस करेंगे तो यहाँ पर हमें Should वाले सेंटेंसेस आपको दिखाई दे रहे हैं। ये पूरी की पूरी पीडीएफ मैं क्लास के जस्ट बाद आपके टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा mass Study के, वहां से इसे डाउनलोड कर लेना। ठीक है, देखिए पहला सेंटेंस तो है आपको मंदिर जाना चाहिए, तो you should go to temple. अब दूसरा सेंटेंस है उसे सावधानी बरतनी चाहिए। ये सेंटेंस आप बताएंगे चैट में। आपका समय शुरू होता है अब। बताइए बेटा, बताइए, आंसर लिखिए चैट में, चैट में आंसर लिखो भाई। ये सामने तीन क्वेश्चंस दे रखे हैं।
तीनों के आंसर बताओ, तीनों के, right? All three answers in the chat. Come on guys, write the answers in the chat. देखिए बहुत आसान है, उसे सावधानी बरतनी चाहिए, तो उसे को बोलेंगे he should, he should be careful. आपको बी लगाना पड़ेगा, he should be careful. उसे घर नहीं जाना चाहिए, तो नेगेटिव सेंटेंस है, तो he should not go home, उसे घर नहीं जाना चाहिए। हमें रोज अखबार पढ़ना चाहिए, तो ये हमारा कर्तव्य है, तो हम लिखेंगे we should read newspaper daily. क्या बोलेंगे? We should read newspaper daily, हमें रोज अखबार पढ़ना चाहिए। We should read newspaper daily. तो इस तरीके से जो है हम इस सेंटेंसेस को बना लेंगे। अगला देखिए, उसे शराब नहीं पीना चाहिए, तो किसी को आप एडवाइस दे रहे हो तो कैसे बनाओगे? काफ़ी लोगों के आंसर सही गए हैं। उसे शराब नहीं पीना चाहिए तो बोलोगे he should not drink. बना, बना के देखो, he should not drink wine. ठीक है, हमें रोज स्कूल जाना चाहिए, कैसे बनाओगे? सब सिंपल सिंपल सेंटेंसेस है। We should go to school daily. Rahul को शिक्षकों की बात सुननी चाहिए, Rahul should listen to teachers. Rahul should listen to teachers. तुम्हें अच्छे कपड़े पहनना चाहिए, क्या बोलेंगे? तुम्हें अच्छे कपड़े पहनना चाहिए, तो कैसे बोलेंगे? You should wear, पहनने को वेयर बोलते हैं, वेयर या वियर भी पढ़ लो, गुड क्लोथ्स। ये देखिए, मुझे तो नहीं लगा कि कुछ कठिन है इसमें। अगर हम कोशिश करेंगे ना तो ही तो आएगा ना। दिक्कत कहाँ होती है, हम ना सोचना ही नहीं चाहते हैं। I have seen many people कि वो सोच नहीं पाते हैं, प्रेशर करेंगे तो आ जाएगा। मुझे पता है आप में से कई लोग हैं जो इंग्लिश ना समझ लेते पर बोल नहीं पाते हैं, तो उसका रीज़न पता है क्या है? हम प्रैक्टिस नहीं करते हैं। तो प्रैक्टिस बोल के नहीं कर सकते हो तो कम से कम लिख के तो प्रैक्टिस करो। अब लिखने की प्रैक्टिस भी नहीं करना है, बोलने की प्रैक्टिस भी नहीं करना है, और ज़िंदगी भर ये बोलते रहना कि अरे यार माहौल नहीं है, टाइम नहीं है। देखो, लीडर्स नेवर गिव एक्सक्यूज।
एक्सक्यूज देने से ज़िंदगी आगे नहीं बढ़ती है, अपने आप में बदलाव करने से आगे बढ़ती है। अगर आप अपने आप में बदलाव करेंगे तो आप डेफिनेटली उस चीज़ को ओवरकम कर पाएँगे एंड आप उससे आगे बढ़ेंगे। नहीं तो बस कारण बताते रहो कि ऐसा नहीं होता है, वैसा नहीं होता है। सब होता है दुनिया में, करने से सब होता है दोस्त, ठीक है। चलिए अब हम प्रैक्टिस करते हैं Must की। तो ये तो Can हो गया, Must की प्रैक्टिस करवाता हूं आपको। अब इसमें सभी जगह आपको Must लगाना है। क्या लगाना है? Must. तो Must लगाइए फटाफट। देखो, तुम्हें खाना खाना ही चाहिए तो you must eat food, तुम्हें अवश्य अंग्रेजी सीखनी चाहिए। चलो ये सेंटेंस, ये सेंटेंस, तीनों सेंटेंस का आंसर चैट में बताइए, बताइए तीनों सेंटेंसेस का आंसर। करिए प्रैक्टिस, करिए प्रैक्टिस, बहुत आसान है दोस्त। देखिए, तुम्हें अवश्य अंग्रेजी सीखनी चाहिए, you must learn English. बच्चों को लड़ाई नहीं करनी चाहिए, तो किड्स, बच्चों को चिल्ड्रंस भी बोल सकते हैं, किड्स भी बोल सकते हैं। Kids, kids must not fight. आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए, you must not tell lie. झूठ बोलने को टेल लाई बोलते हैं, ठीक है। तो you must not, you must not tell lie, इस तरीके से बना देंगे। अगले सेंटेंसेस बनाइए, ये वाले चार ट्राई करिए। इसमें एक इंटर, दो इंट्रोगेटिव भी है, तो Must को आगे कर देना तो इंटरोगेटिव बन जाएँगे। बनाओ बनाओ, सेंटेंस बनाओगे तो फायदा होगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी दोस्तों। पिताजी को रोज फल खाना ही चाहिए, तो father must eat food daily. आपको धूम्रपान जरूर छोड़ना चाहिए, कैसे बोलेंगे? You must leave, यानी छोड़ना भी होता है, लीव स्मोकिंग। क्या हमें चुपचाप रहना चाहिए? तो Must को आगे कर दो, Must we keep silent. क्या आपको उसे जरूर समझना चाहिए? आप देखो ये इंटरोगेटिव दे दिया शायद, है ना, तो क्या आपको उसे जरूर समझना चाहिए? Must you understand him. ये हो गया, क्वेश्चन मार्क लगा दो। तो आई डोंट थिंक सो कि this is a very difficult. आप एक बार कंसेप्ट को समझ जाते हैं, उसके बाद अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो you can easily make the sentences. ठीक है, और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। अभी आती है बारी कहानी की, भेड़िया और मेमना की कहानी। ठीक है, तो मैंने आपको पता है कि रोज मैं आपको पढ़ाने के बाद एक कहानी सुनाता हूं। Story writing helps you to improve your pronunciation, to improve your vocabulary and to improve your English understanding. तो जो हिंदी वाले हैं वो इस हिंदी कहानी को देखकर इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे, और जो इंग्लिश वाले हैं वो इस कहानी को अपनी मदर टंग में ट्रांसलेट करेंगे। ठीक है, तो ये एक कहानी है, चलिए हम देखते हैं कि इसको हम कितना समझ पाते हैं। तो समझ कब पाएंगे? जब हमें सेंटेंस की समझ होगी और साथ में अच्छी वोकेबलरी हमारी होगी, तो हम क्या करेंगे, इसे समझ पाएंगे। तो चलिए शुरू कर देते हैं। तो यहां देखिए, वुल्फ एंड द लैम्ब। अब वुल्फ का मतलब क्या होता है? भेड़िया होता है। तो जो जो वर्ड्स हमें मिलते जाएंगे उनके कुछ के हिंदी मीनिंग हम लिख लेंगे। और लैम्ब मतलब होता है मेमना, यानी कि हम इसे बछड़ा भी बोल सकते हैं, है ना। जो भेड़ होता है ना, भेड़, तो भेड़ का जो बछड़ा होता है, गाय भैंस के बछड़े होते हैं, उनको लैम्ब कहा जाता है। यहाँ पर जो बी है ना वो साइलेंट है। जब भी एम के बाद बी आता है तो बी हमेशा साइलेंट होता है। जैसे ये होता है बॉम्ब, तो बॉम्ब की स्पेलिंग होती है बॉम्ब, लेकिन यहाँ पर जो बी है ना, ये क्या है, ये वाला जो बी है बेटा, ये साइलेंट है, इसे पढ़ना नहीं है। क्या नहीं करना है? पढ़ना नहीं है, तो इसे बॉम्ब पढ़ना है, बी साइलेंट रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पर लैम्ब नहीं पढ़ना है, लैम्ब पढ़ना है। अब देखिए, once there was a wolf, तो एक समय की बात है, एक क्या था, एक भेड़िया था। ही फेल्ट थर्स्टी, थर्स्टी का मतलब होता है प्यासा, तो उसे प्यास लगी। He went to the river, वो नदी के पास गया। कहाँ गया? नदी के पास गया। ही स्टार्टेड ड्रिंकिंग वाटर, और वो जो भेड़िया था वो नदी के पास उसने पानी पीना शुरू किया। तो स्टार्टेड ड्रिंकिंग वाटर का मतलब होता है कोई काम शुरू करना। जैसे मैंने कहा कि he started staring at me, वो मुझे घूरने लगा। ही स्टार्टेड हेल्पिंग मी, वो मुझे मदद करने लगा। तो स्टार्टेड का मतलब होता है कोई काम शुरू करना। ही सा अ लैम्ब, अब जब भेड़िया पानी पी रहा था तो उसने एक लैम्ब यानी कि उस पानी के पास एक बछड़ा देखा, है ना, लैम्ब देखा। ही वो he was also drinking water, वो जो मेमना था, बच्चा था, वो भी पानी पी रहा था। ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस है, he was, तो जब भी पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस होगा तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगाना है। ही वॉज लोअर डाउन, और वो जो बछड़ा था वो नीचे की तरफ था, यानी कि भेड़िया ऊपर की तरफ था और बछड़ा उस साइड नीचे की तरफ था। समझ में आया कि नहीं आया?
The wolf's mouth watered, अब जो वुल्फ का जो माउथ था, यानी कि जो भेड़िए का जो माउथ था वो वाटर्ड हो गया, यानी कि उसमें पानी आ गया, ठीक है। He wanted to eat lamb, वह उस बछड़े को खाना चाहता था। वह जो लैम्ब था ना, भेड़िए ने सोचा कि चलो आज का खाना तो हो गया, तो वो उस बछड़े को खाना चाहता था। तो he said to the lamb, उसने उस बछड़े से कहा, किसने, भेड़िए ने उस बछड़े से कहा, why are you making the water muddy. तो बच-, उस भेड़िए ने कहा कि अरे यार तुम पानी क्यों गंदा कर रहे हो। अब भेड़िए को पता है कि भाई बछड़ा तो उधर है, अगर ये बछड़े को मैं बातों में बहला कर खा जाऊँगा, तो भेड़िया उसे बोलता है, क्या बोलता है कि why are you making water muddy. तो ये जो मडी का मतलब होता है गंदा, मडी का मतलब क्या होता है, गंदा पानी। The lamb replied, उस बछड़े ने कहा, sir the water is flowing from you to me. तो फ्लो मतलब होता है बहना। तो बछड़े ने कहा कि सर कहा, क्योंकि भेड़िया बड़ा है ना, तो उसने कहा कि भाई पानी तो तुम्हारी ओर से मेरी ओर आ रहा है, मतलब भेड़िया ऊपर की साइड है और मैं नीचे की साइड, तो तुम्हारी ओर से पानी बहकर आ रहा है, तो मैं कैसे गंदा कर सकता हूँ। How can make it muddy, मतलब मैं इसे कैसे गंदा कर सकता हूँ। Now the wolf said, फिर भेड़िए ने कहा, why did you, why did you abuse me last year. अब भेड़िया क्या कर रहा है, उसे कंफ्यूज कर रहा है बातों ही बातों में। अब भेड़िया बोलता है कि तुमने मुझे पिछले साल गाली क्यों दी। क्या बोला उसने, तुमने मुझे पिछले साल गाली क्यों दी। Why did you abuse me last year. The lamb replied, मैंने, उसने कहा I was not even born last year. तो उसने कहा कि मैं तो लास्ट ईयर पैदा भी नहीं हुआ था, तो मैं गाली कैसे दे सकता हूँ। At this the wolf said again, then it must be your mother. तो वुल्फ ने कहा कि हो सकता है तुम्हारी मम्मी ने तुम्हें गाली दी, मुझे गाली दी होगी। Saying this he killed the lamb. और भेड़िए ने बोला कि तुम्हारी मम्मी ने मुझे गाली दी होगी, और उस भेड़िए ने उसे मार डाला। Then he ate it, और वो उसे खा गया। मोरल क्या है, माइट इज राइट, यानी कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। ठीक है, हिंदी में से कहते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो आप बोलोगे सर ऐसी क्या कहानी है, हमें कहानी में उसने कहा कि भाई भेड़िए को तो लैम्ब को खाना था, जो वुल्फ है उसे तो उस लैम्ब को खाना था, तो इसलिए उसने कोई भी कारण बनाया कि तुम पानी गंदा कर रहे हो या तुम ऐसा कर रहे हो, कुछ भी कारण से उसको मारना था, तो उसने बातों बातों में उलझा के उसे मार दिया। ठीक है, तो ये कहानी थी। खैर स्टोरी से हमें ज़्यादा मतलब नहीं है, हमें तो ये सीखना है कि इसमें कौन-कौन से नए-नए वर्ड्स हमें सीखने को मिले। तो इसमें हमें मिले वुल्फ आने भेड़िया होता है, थर्स्टी आने प्यासा होता है, वेंट आने गया होता है, स्टार्टेड आने शुरू करना होता है। ठीक है, इसके अलावा लोअर डाउन नीचे की तरफ होता है, माउथ वाटर्ड आने मुँह में पानी आना होता है, वांटेड आने होता है चाहता था। ठीक है, इसके अलावा मडी आने होता है गंदा करना। ठीक है, फ्लोइंग आने बहना होता है। इसके अलावा अब्यूज आने गाली होती है। इसके अलावा कुछ वर्ड्स है, बाकी तो कुछ नहीं वर्ड्स है। तो ये नॉर्मली हमें जो सर्कल जो मैंने वर्ड्स किए हैं, ये सर्कल वर्ड्स, ये वर, वो वर्ड्स हैं जो आपको नए वोकेबलरी सीखने को मिली है। तो आप इसे एक बार फिर से ट्राई करेंगे। अब देखिए ये साठ क्वेश्चंस की जो प्रैक्टिस शीट है, इसमें मैंने जो पढ़ाया है वो सारे क्वेश्चंस हैं, है ना। तो आप जो है इस प्रैक्टिस शीट को सॉल्व कर सकते हो। ये प्रैक्टिस शीट में डाल दूंगा टेलीग्राम पर। आ, आज की क्लास आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताना। कमेंट में सारी कमेंट्स को लाइक करता हूँ और सारी कमेंट्स पढ़ता हूँ। तो आप मुझसे कुछ एक्सपेक्टेशंस करते हैं तो आप कमेंट में अपनी डिमांड भी लिखना। मेरी स्पीड पढ़ाने की कैसी है, अच्छी है, ज़्यादा तेज़ है या स्लो है, मुझे कमेंट में बताना तो मैं उसको सुधार पाऊँगा। लेकिन मैं चाहता हूँ कि मुझे तकलीफ़ हो चलेगा, लेकिन आपको तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। इसलिए कुछ आपको लग रहा है कि मेरी स्पीड ज़्यादा है या कम है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं उस हिसाब से मेंटेन करूँगा। अगर आपको आज की क्लासेस सच में अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करना। और एक प्यारी सी कॉमेंट, मैं पिछले एक डेढ़ घंटे से बोल रहा हूँ, तो आप पाँच मिनट का समय निकाल कर एक अच्छी सी कमेंट ज़रूर लिखना। और अगर आपने अभी तक भी हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन नहीं की हो तो ये हमारा बेसिक कोर्स है, best spoken English course, ये ज़रूर ज्वाइन करना। और अगर आप एक्सपर्ट बैच ज्वाइन करना चाहते हो, तो प्रैक्टिस करना चाहते हो तो प्रैक्टिस बैच ज्वाइन करना। छोटे बच्चों के लिए किड्स बैच है, वोकेबलरी के लिए प्राइम वोकेबलरी, पर्सनल क्लासेस अगर आपको लेना हो, अगर आपको अकेले पढ़ना हो तो आप हमारी पर्सनल क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं। मेरी पीडीएफ की बुक आप ले सकते हैं। अभी रिजल्ट आने वाला है टेस्ट का, तो मास इंग्लिश ग्रामर पर जाकर आप रिजल्ट देख सकते हैं, उसका वीडियो पब्लिश होने वाला है या हो चुका होगा। अगर आपका नाम आए तो ज़रूर कमेंट करना। ये इंग्लिश ग्रामर बैच है, स्टार्ट हुई है, आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए रिजल्ट कब आएगा, उस वाले चैनल पर रिजल्ट आ गया होगा, मैं देख लेता हूं, ठीक है, कि उस वाले चैनल पर रिजल्ट आ गया होगा। तो देखते हैं रिजल्ट आया कि नहीं आया। अभी नहीं आया है, बस इस क्लास के बाद मैं रिजल्ट पब्लिश कर दूंगा तो वो रिजल्ट आपका आ जाएगा, ठीक है। तो इस ग्रामर के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। एक रिक्वेस्ट है, आपके सब्सक्राइब से आपका कुछ नहीं बिगड़ना है, लेकिन हमें मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ एक मिनट निकालकर हमारे ग्रामर के चैनल को आपके सपोर्ट की आवश्यकता है, प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपके पास जितने भी मोबाइल हैं उनमें सब में सब्सक्राइब करवा दीजिए। ग्रामर पढ़े तो अच्छी बात है, नहीं पढ़े तब भी सब्सक्राइब कर दो, मुझे मदद मिल जाएगी। मेरा एक और चैनल है kamlesh yadav ऑफिशियल, इसे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो kamlesh yadav कहाँ गया?
यहाँ पर डालेंगे kamlesh yadav ऑफिशियल, तो ये मेरा चैनल आ गया है, इसे भी आप याद से सब्सक्राइब कर लेना है। इसमें मैं बहुत बढ़िया बढ़िया वीडियोस आपको बनाता हूँ, आपको बहुत पसंद आएंगे, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से बनाता हूँ, अच्छा लगेगा, ठीक है। तो चलिए, आप सभी लोगों का बहुत बहुत थैंक यू, आपने इतना एक घंटा समय निकाला और इस क्लास को देखा। अगर आप अगले साठ दिन तक मेरे साथ बने रहेंगे तो एक गारंटी है कि सारी इंग्लिश आपकी अच्छी करवा दूंगा और काफ़ी हद तक राइटिंग और स्पीकिंग में इंप्रूवमेंट आएगा, ठीक है। Thank you so much, please take care, अपना ध्यान रखिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए, अपनी हेल्थ का ध्यान रखिए, अपने दोस्तों को मदद कीजिए और ज्ञान हमेशा बांटना चाहिए, तो ज्ञान के इस वीडियो को बाकी लोगों तक पहुंचाएं। आपके परिवार में, आपके दोस्तों में कोई भी इंग्लिश सीखना चाहता हो तो उसे mass Study के बारे में बताएं और उन्हें ज़रूर बोले कि इंग्लिश बहुत ज़रूरी है, सीखें। सबके पास मोबाइल है, बाकी लोग भी सीखते हैं, आप भी सीखें, ठीक है। Thank you so much, take care, good night, see you tomorrow, good night.